प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 12 और अपने सब्जेक्ट का नाम है इतिहास, और इसके अर्धवार्षिक परीक्षा में आने वाले मोस्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि मैंने तैयार किए हैं आपके लिए। तो वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक देखना है और अब की बार जो है बिल्कुल पूरे नंबर आएंगे आपके, और इस, इसको यानी कि यहाँ से बहुत से क्वेश्चन जो आपके पेपर में ज़रूर मिलेंगे। देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशेष पुरावस्तु कौन सी है? तो इसका आंसर आपको याद रखना है हड़प्पाई मोहर, ठीक है। और आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है वो किसने की थी, या हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? तो रावी नदी के किनारे स्थित है। खोज किसने की थी? तो 1921 में दयाराम साहनी ने की थी। किसके नेतृत्व में की थी? जॉन मार्शल के नेतृत्व में की थी। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है कि हड़प्पा के टीले की खुदाई किसने की थी? तो हड़प्पा के टीले की जो खुदाई है वो आपके दयाराम साहनी ने की थी 1921 में, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, अर्थशास्त्र के लेखकों ने, तो अर्थशास्त्र के लेखक हैं चाणक्य, जिन्हें हम विष्णुगुप्त के सक विष्णुगुप्त भी कह सकते हैं, कौटिल्य भी कह सकते हैं। तो प्यारे मित्रों ये आपको याद रखना है। अगर यहाँ पर होता कि मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम, तो हम करते इंडिका। क्या करते? इंडिका। तो ये प्रश्न आप याद रखें अच्छे से। आगे है किताब उल हिंद मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई थी? किताब उल हिंद ये किसकी है? ये अल बिरूनी की है। किसकी किताब है ये? अल बिरूनी की किताब है, अल बिरूनी की। और याद रखना ये अरबी भाषा में लिखी गई थी। और ये किस भाषा में लिखी गई थी? अरबी भाषा में लिखी गई थी। और ये आपको याद रखना है ये किसने लिखी थी? अल बिरूनी ने लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट, आरंभिक ये इसी के तहत पूछा जाता है रिहल्ला पुस्तक। रिहल्ला किसकी है? रिहल्ला है इब्न बतूता की। किसकी है रिहल्ला? इब्न बतूता की, याद रखना रिहल्ला पुस्तक इब्न बतूता की है। आरंभिक भक्ति आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो छठी शताब्दी ईस्वी में आरंभिक भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई थी। आपको सगुण भक्ति और निर्गुण भक्ति में अंतर भी पूछा जा सकता है। सगुण और निर्गुण भक्ति में अंतर क्या है? सगुण भक्ति व्यक्ति जो ईश्वर को मानते हैं, निर्गुण जो ईश्वर को नहीं मानते हैं, वो आपको अंतर लिखना है इस तरीके से। हड़प्पा सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल का नाम क्या है? तो उत्तरी स्थल का नाम है मांदा, जो कि कश्मीर के अंदर है। ये मांदा उत्तरी स्थल है हड़प्पा सभ्यता का, जो कि किस नदी के किनारे है? चिनाब नदी के किनारे स्थित है, याद रखिए। ओके, आप इस प्रकार से देखेंगे तो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार है वो आपके त्रिकोणीय आकार में है। उत्तरी स्थल का नाम है मांदा, जो कि कश्मीर के अंदर है, चिनाब नदी, और दक्षिणी स्थल है दाइमाबाद, जो कि आपके महाराष्ट्र में है, और पश्चिमी स्थल है सुतका गेंडोर, जो कि आपके बलूचिस्तान में है, और पूर्वी स्थल है आलमगीरपुर, जो कि आपके उत्तर प्रदेश में है। तो ये आपको याद रखना है। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा में लिखे गए हैं? तो अशोक के अधिकांश अभिलेख जो है आपके प्राकृत भाषा में लिखे गए थे, ठीक है। आपको पूछा जाएगा ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो ये किया था जेम्स प्रिंसेप ने। किसने किया था? जेम्स प्रिंसेप ने। आपको पूछा जा सकता है अभिलेख किसे कहते हैं? अभिलेख पूछा जा सकता है अभिलेख किसे कहते हैं? तो मिट्टी, ठीक है, पत्थर, धातु, मिट्टी के बर्तन पर खुदे हुए लेख को क्या कहते हैं? अभिलेख कहते हैं। और इन्हीं अभिलेखों का अध्ययन करना क्या कहलाएगा? अभिलेख शास्त्र। याद रखें, प्रश्न पूछा जा सकता है अभिलेख किसे कहते हैं, अभिलेख शास्त्र किसे कहते हैं। अभिलेखों का अध्ययन करना अभिलेख शास्त्र कहलाता है। और मिट्टी खुदे हुए जो मिट्टी या खुदे हुए बर्तन पर जो लेख होता है उसको क्या कहते हैं? अभिलेख कहा जाता है, ठीक है।
या ये आपको याद रखना है। मौर्य साम्राज्य के पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्रों के नाम, तो इसमें तोसली, उज्जैनी, पाटलिपुत्र, तक्षशिला, स्वर्णगिरी, ये प्रमुख राजनीतिक केंद्र हैं। ठीक है, तो आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट, इब्न बतूता कहाँ का निवासी था? तो इब्न बतूता मोरक्को, मोरक्को का निवासी था, मोरक्को के तेंजियर का। ठीक है, तो ये प्रश्न आप याद रख सकते हैं। और अल बिरूनी कहाँ का निवासी था? तो अल बिरूनी जो है वो उज्बेकिस्तान के एक जगह है ख्वारिज्म, ख्वारिज्म का निवासी था, याद रखना ख्वारिज्म। ठीक है, चलो आगे हैं कि कर्नाटक की वीरशैव परंपरा के नेतृत्व किसने किया था? तो बांसवाड़ा नामक ब्राह्मण है जिन्होंने कर्नाटक की वीरशैव परंपरा का नेतृत्व किया था। भारतीय पुरातत्व विभाग के प्रथम डायरेक्टर जनरल कौन थे? तो ये थे Alexander, Alexander Cunningham, Alexander Cunningham. तो ये याद रखना है, अलेक्जेंडर कनिंघम भारतीय पुरातत्व के प्रथम डायरेक्टर जनरल थे जो 1875 में बने थे। प्रयाग प्रशस्ति के लेखक कौन है? तो प्रयाग प्रशस्ति के लेखक है हरिषेण, याद रखना। और हरिषेण कौन थे? तो हम हरिषेण समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था, समुद्रगुप्त का दरबारी क्या था? दरबारी कवि था हरिषेण, याद रखें। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किस भाषा में की गई थी? संस्कृत भाषा में की गई थी, ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को कहाँ का काजी नियुक्त किया था? तो दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। आगे देखो, अल बिरूनी का जन्म कहाँ हुआ था? उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म में हुआ 973 में, मैंने बता दिया। शेख नसरुद्दीन, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में है। The story of Indian archaeology पुस्तक के लेखक कौन है? तो एस एन राव, ये याद रखें। जनपद किसे कहते हैं? एक ऐसा भूखंड जहाँ कोई लोग या जनजाति बस जाती है उसे जनपद कहते हैं। वैसे जनपद आपको याद होने चाहिए, काशी, कुरु, अंग, मगध, वज्जी, मल्ल, चेदी, वत्स, कौशल, पांचाल, मत्स्य, सुरसेन, अश्चक, अवंती, गांधार, कंबोज, 16 महाजनपद हैं। और 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली मगध है, ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, फ्रांसवा बर्नियर कहाँ का निवासी था? तो ये फ्रांस का निवासी था, ये भी मोस्ट क्वेश्चन है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो ये आपके अजमेर में स्थित है। इसके अलावा प्रमुख क्वेश्चन मैं आपको पूछ रहा हूँ कि सिंधु घाटी सभ्यता कालीन लोथल निम्न में से किस राज्य में है? तो लोथल आपके गुजरात में है। किस राज्य में है लोथल? गुजरात में है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा सर्वप्रथम सिंधु सभ्यता का उत्खनन किसने किया था? तो सिंधु सभ्यता का सर्वप्रथम जो उत्खनन किया था वो आपके किया था यहाँ पर दयाराम साहनी ने। अभी मैंने जो पूछा था ना कि लोथल आपके गुजरात में है, तो आपको देखो ऐसे पूछा जा सकता है कि लोथल, इसके अलावा धोलावीरा, इसके अलावा सुतकोटड़ा, इसके अलावा रंगपुर, इसके अलावा नागेश्वर, ये प्रमुख कहाँ है? तो ये सभी गुजरात में है। ठीक है, आपको पूछा जाएगा बनावली कहाँ है? बनावली, तो बनावली आपके हरियाणा में है। ठीक है, ये भी प्रश्न बार बार पूछा जाता है, तो ये प्रश्न आपको कुल मिला के याद रखने हैं। तो दयाराम साहनी यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। आरंभिक संस्कृत परंपरा में महाभारत को किस श्रेणी में रखा गया? तो ये रखा गया था इतिहास की श्रेणी में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे देखो, ये कुछ क्वेश्चन जो अपने बुक से ये, ये वापस रिपीट हो रहे हैं। बाकी सिंधु घाटी सभ्यता की हड़प्पा मोर हो जाएगी, दयाराम साहनी हो जाएगी हड़प्पा के टीले की खुदाई, और अर्थशास्त्र के लेखक आपके चाणक्य हैं, और अरबी भाषा में लिखी थी किताब उल हिंद, और आरंभिक छठी भक्ति आंदोलन सोलह छठी शताब्दी में। फ्रांसवा बर्नियर कहाँ का निवासी था? तो ये फ्रांस का निवासी था फ्रांसवा बर्नियर, ये भी याद रखना। नस, शेख नसरुद्दीन चिराग दिल्ली की दरगाह निम्न में से कहाँ है? तो दिल्ली में है शेख नसरुद्दीन की, याद रखना, भूलना मत दोस्तों।
विजयनगर साम्राज्य में घोड़ों के व्यापारियों के स्थानीय के समूह को क्या कहते हैं? तो कुदरी चिट्ठी। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। किसने की थी? हरिहर बुक्का ने, ठीक है। नेक्स्ट, ये हो गया रिपीट वापस, देख सकते हो। क्वेश्चन मोस्ट है, अच्छे से याद करना आप सभी को। निम्न में से किसने रेवाड़ी व्यवस्था प्रारंभ की थी? तो रेवाड़ी व्यवस्था आपकी की थी थॉमस मुनरो ने, ठीक है, याद रखना। अट्ठारह सौ तिरपन का वर्ष मुख्य रूप से किसके लिए जाना जाता है? तो रेलवे की शुरुआत हुई थी, डी राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, चोरा चोरी नामक स्थान जो है वो कोई उल्लेखनीय है, तो ये आपके किस से संबंधित है? तो असहयोग आंदोलन से संबंधित है। किससे है? असहयोग आंदोलन। तो ये क्वेश्चन भी अभी करवा दिए मैंने, देखो आप देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी में है, आप इनको अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। अभी मैंने जो बोले वही है। अट्ठारह सौ तिरपन सत्तावन ईस्वी का विद्रोह का प्रारंभ हुआ तो दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से प्रारंभ होता है, ठीक है, ये याद रखें। किस शासक ने धम्म के प्रचार के लिए धम्म महामात्य की नियुक्ति की थी? तो ये आपके अपने अशोक ने, अशोक ने, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, अशोक, ठीक है। चलो नेक्स्ट, तो ये भी रिपीट हो रहे हैं वापस, आप देख सकते हैं, अच्छे से इनको याद करना सभी क्वेश्चन को, मोस्ट है ये। इसके अलावा है श्री गुरु नानक जी। श्री गुरु नानक जी के विचारों को खालिस्तान कहा जाता है, जिन्हें वे अलग अलग रागों में गाता है, तो गुरु गुरु गोविंद साहब, ठीक है, गुरु गुरु गोविंद, गुरु ग्रंथ साहब, गुरु ग्रंथ साहब में गाते हैं, ठीक है, ये याद रखना है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ पर संथालों को जो है, संथालों को स्थायी रूप से बसाने के लिए राजमहल की पहाड़ियों में दामिनी को नामक भूमि दी थी। तो ये भी क्वेश्चन देख सकते हैं। राजा शब्द का प्रयोग अक्सर किसके लिए होता था? तो ये जमींदार के लिए होता था। इसके अलावा बहिर्विवाह पद्धति और अंत्य विवाह, अपने गोत्र के बाहर, गोत्र से बाहर विवाह करना क्या कहलाएगा? बहिर्विवाह पद्धति कहलाएगा। और गोत्र के अंदर विवाह करना क्या कहलाएगा? अंतः विवाह पद्धति कहलाएगा। तो ये प्रश्न आपको पूछा जाएगा, अपने पुत्र पुत्रियों का विवाह अपने गोत्र से बाहर देना, कर देना बहिर्विवाह पद्धति कहलाएगा। तो ये याद रखना आप सभी को, याद रखिए। अट्ठारह सौ तिरपन सत्तावन ईस्वी में खालिस्तान छावनी में यानी मेरठ छावनी में, मेरठ छावनी में सैनिकों का प्रयोग करने के लिए कारतूस दिए गए थे, जिन्होंने धातुओं से खींचना पड़ता था, ठीक है, इसलिए तो मेरठ से विरुद्ध हो गए सबसे पहले। भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 को खालिस्तान, 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था और 9 अगस्त यहाँ बने 8 अगस्त हुआ, तो ये खालिस्तान के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ। तो ये किसके नेतृत्व में? गांधी जी के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था, गांधी जी, ठीक है। तो गांधी जी यहाँ पर हो जाए खालिस्तान में। आगे देखो नेक्स्ट है, सर्वप्रथम ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में हमें किनका वर्णन मिलता है? वर्णों का मिलता है, किसका मिलता है? इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आप सभी देंगे, ओके। मैं फटाफट करवा रहा हूँ आपके। इसके अलावा देखिएगा हड़प्पा बाट जो है वो किस पत्थर से बनाए जाते हैं? तो हड़प्पा बाट आपके चरट नामक पत्थर से बनाए जाते हैं, चरट चरट। किस राजवंश में राजाओं के नाम से पहले माताओं का नाम लिखा जाता था? वो सातवाहन, ठीक है, सातवाहन, सातवाहन शासकों में राजाओं के नाम से पहले माताओं का नाम लिखा जाता था। महाभारत का समालोचनात्मक संस्करण आपके वी एस सुतांकर ने तैयार किया था, V S Sukthankar, V S Sukthankar ने तैयार किया था। आपको याद रखना महाभारत के जो रचयिता है वो कौन है? वेद व्यास जी है। कौन है? वेद व्यास जी। और रामायण के है महर्षि वाल्मीकि। याद रखिए महाभारत वेरी इंपॉर्टेंट है, एक लाख से इसमें अधिक श्लोक हैं, एक लाख से अधिक श्लोक हैं। दुनिया के सबसे प्रसिद्ध ग्रंथों में से एक है महाभारत। प्रसिद्ध यात्री अल-बिरूनी जन्म कहाँ हुआ था? उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म में हुआ था नौ सौ तिहत्तर, आप याद रख सकते हैं।
इब्न बतूता किस शासक के समय भारत आया था? बताओ, ये तो मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के समय ये भारत आए थे। कबीर की वाणी जिन पुस्तकों में संकलित है उनमें से किन्हीं दो का नाम, तो कोई भी आप लिख सकते हैं, जैसे कबीर की वाणी बीजक है, साकी है, रमैनी है, रमैनी है, ये कोई भी आप लिख सकते हो, ठीक है, याद रखें। बासवाना के अनुयायी क्या कहलाते हैं? तो ये लिंगायत कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? लिंगायत कहलाते हैं, तो ये भी आप याद रखना। बंगाल के धनी किसान वर्ग को क्या नाम? जोतदार नाम से जाना जाता है, जोतदार नाम से। किस नाम से? जोतदार नाम से। इस्तक मरारी बंदोबस्त कब किस क्षेत्र में लागू हुआ? तो सत्रह सौ तिरानवे में हुआ था, ये बंगाल के अंदर। कहाँ हुआ था? बंगाल में हुआ था। तो ये अपने क्वेश्चन थे, अच्छे से हमने कवर किए। और ये एक क्वेश्चन और भी है आपके सामने, जोतदार किसे कहते हैं? जोतदार जो धनी किसान वर्ग होता है उसको जोतदार कहा जाता है, और उनका नियंत्रण किस किस पर होता था ये आप देख सकते हैं, स्थानीय व्यापार साहूकारों के कारोबार पर। जोतदार और जमींदार में अंतर पूछा है तो जोतदार और जमींदारों में आप अंतर भी आपको पूछा जाए तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं कि जोतदार जो है गाँव में जोतदार की शक्ति जमींदारों की ताकत के अपेक्षा अधिक प्रभावशाली होती थी, और जमींदार किसी भी भूमि के बड़े या छोटे भाग का स्वामी होते थे, और ये गाँव में रहते थे जोतदार, और ये शहरों में रहते थे जमींदार। तो इस प्रकार से आप अंतर लिख सकते हैं, आपके सामने लिख रखा है साफ साफ, ठीक है। चलो, तो ये था अपना प्रमुख जो से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये आपके आज के अर्धवार्षिक पेपर में मिलने वाले क्वेश्चन है, मोस्ट क्वेश्चन है, इनको याद करना। ओके, जय हिंद, जय भारत।